नमस्कार। आज मैं फिर आपके सामने अगला एपिसोड लेकर उपस्थित हुआ हूँ। कल जो एपिसोड मैंने अपलोड किया था 217 पार्ट में, उसको मैंने डिलीट कर दिया, क्योंकि मेरे दिमाग में था कि शायद मैंने इसको फेसबुक लाइव किया है, लेकिन कल हमारे मित्रों ने इसके अपलोड होते ही ये बताया कि मैं पहले इसके बारे में बता चुका हूँ। और उन्होंने वो पार्ट भी मुझे बताया, मैंने देखा और चूँकि ये कोरोना पे जब मैं डेढ़ दो महीने अनुपस्थित था, उसके पहले रिकॉर्ड किया था और मेरे मन में या मेरे दिमाग में यही चल रहा था कि ये किस्सा गोई में नहीं आया है और फेसबुक लाइव में मैंने किया है। इसकी वजह से ये गलती हुई थी। कल मैंने उसको तुरंत जैसे ही देखा कि ये रिपीट है, मैंने उसको डिलीट कर दिया। <clears throat> आज की घटना है हमारे चारों ज़िलों में जिनका, जिनमें मैं, जिनका मैं सुपरवाइजरी अफसर था एज डीआईजी रेंज बरेली, उनमें जनपद शाहजहाँपुर की ये घटना है। 20 जून 2020 को शाहजहाँपुर की शहर कोतवाली में श्री आशुतोष चौधरी जौहरी, श्री आशुतोष जौहरी सन ऑफ महेंद्र पाल जौहरी, मोहल्ला हुसैनपुरा, कोतवाली शाहजहाँपुर। ये थाने पर आए। थाने पर इंस्पेक्टर मौजूद नहीं थे। वहाँ उन्होंने जो भी थाना डे अफसर था उससे और मुंशी से बताया कि साहब मेरा लड़का हिमांशु जौहरी जो बालिग है, शादीशुदा है, उसके पास तीन मोबाइल हैं। कल शाम को साढ़े पाँच बजे ये कह के निकला था कि मैं अभी थोड़ी देर में लौटता हूँ, लेकिन कल पूरी रात नहीं आया। सुबह से हम लोग परेशान हैं, उसका कहीं पता नहीं लग रहा है, हमारी एफआईआर लिख ली जाए। उनका पर्पज़ ये था कि उसके पास जो तीन मोबाइल नंबर हैं, उन तीनों मोबाइल नंबर्स को देख लिया जाए। उनमें से किसी एक मोबाइल पर शाम को पाँच बजे फ़ोन आया था, जिसके तुरंत बाद वो मोटरसाइकिल लेकर निकल गया था और आज तक नहीं लौटा। काफ़ी रात हो गई। पूरे रिश्तेदारी में, दोस्तों के यहाँ, सबके यहाँ ढूंढा गया, लेकिन उसका कुछ पता नहीं लगा। उन लोगों ने वही रिक्वेस्ट की कि हमारी रिपोर्ट लिख लें, उस नंबर का पता करें जिसने इसको बुलाया था। लेकिन जैसा कि मैं बहुत बार पहले बता चुका हूँ कि पुलिस तो पुलिस है, अपनी आदत से बाज नहीं आती। बहुत सीनियर अफसर जब थाने पर नहीं होता तो वो उसको टालने की अपनी तरफ से भरपूर कोशिश करते हैं। इस बार भी उन्होंने उसको टालने की कोशिश की और उससे कहा आशुतोष जौहरी से कि अपने लड़के की फ़ोटो, उसका पूरा हुलिया, क्या कपड़ा पहने हुए था, कब घर से गया, ये सब लेके आओ और ये भी पता करके आओ कि क्या कल पत्नी से कोई उसका झगड़ा तो नहीं हुआ था। अभी तो कल शाम की ही बात है, और ढूंढो, तुम सब चीज़ें लेके आओ, तब फिर मैं इंस्पेक्टर साहब आ जाते हैं, उनसे बात करूँगा। मुंशी जी ने इसी बीच में वो तीनों नंबर जो गुमशुदा हिमांशु के पिता आशुतोष ने दिए थे, उन तीनों को अपने नंबर से ही डायल किया। तीनों फ़ोन बंद थे। उन्होंने बताया, बात तो तुम सही कह रहे हो, ये तीनों फ़ोन बंद हैं। फिर इसके बाद कहा कि इन तीनों फ़ोन के मोबाइल के ख़रीद की रसीद भी ले आइएगा। तो उसने कहा, साहब, इसका क्या काम होगा? बोले, इसका कि ये किसके नाम से है, कब ख़रीदा गया है, कब से इस्तेमाल हो रहा है, कितने साल पुराना है, ये सब भी देखना पड़ेगा। हालांकि गुमशुदगी का इससे कोई लेना देना नहीं है, लेकिन वो सब जानते हैं कि किसी भी आदमी के पास बहुत वो कैलकुलेटिव हो, बहुत वो सिस्टमेटिक हो, तभी वो उस समय की ख़रीदी हुई ख़रीदे हुए मोबाइल की रसीद या उसका डिब्बा जिसमें I am आई लिखा होता है। थाने पे कभी कभी कहते हैं डिब्बा भी ले आना, अगर रसीद में I am आई नहीं होगा तो डिब्बे से हम I am आई का पता करेंगे। डिब्बे पर जो चिप्पी लगी होती है उसमें I am आई लिखा होता है। <clears throat> खैर, <clears throat> चूँकि मुंशी जी का आदेश था, वो बेचारे फिर गए, बड़ी कोशिश की, रसीद नहीं मिली। फिर वापस गए, बोले साहब ये तो आपके बाएं हाथ का काम है, सर्विलांस वाले ये सब बता देते हैं कि कब से ये काम कर रहा है, कौन इसको इस्तेमाल कर रहा था, कहाँ इसकी लास्ट लोकेशन थी, सब इससे पता लग जाएगा। रसीद एक एक भी नहीं मिली उसको। और उन्होंने कहा साहब वो कहाँ से लाया था, क्या लाया था, मुझे बहुत पता नहीं है, घर में बहुत कोशिश की लेकिन वो रसीद का पता नहीं लग रहा है। <clears throat> उसने बल्कि तीन मोबाइल की दुकानों के नाम बताए कि ये तीनों उसके मित्र हैं, आप बुला के पूछ सकते हैं कि ये किसके यहाँ से मोबाइल लिया गया था। मुझे पूरी उम्मीद है इन्हीं तीनों में से किसी के यहाँ से ये मोबाइल या अलग अलग तीनों के यहाँ से ये मोबाइल लिए गए हैं। खैर, मुंशी जी ने कहा कि ये सब लेकर आओ तभी बात करेंगे, बीच में बहस करने से कोई फ़ायदा नहीं है। आशुतोष जौहरी ने थाने के कई चक्कर लगाए। कभी वो उन मोबाइल के दुकानदारों का नाम लेके आए, कभी उसकी हुलिया लेके आए, कभी उसकी फ़ोटोग्राफ लेके आए, लेकिन दीवान जी तो दीवान जी, मुंशी जी तो मुंशी जी। उन्होंने कहा आप शाम को आइएगा, हम इंस्पेक्टर साहब से पूछ लेंगे, अपनी बात बताइएगा, तभी इसमें एफआईआर हो पाएगी। <clears throat> देर शाम <clears throat> आशुतोष जौहरी कुछ स्थानीय प्रभावशाली व्यक्तियों को लेकर थाने पर आए। उन लोगों ने इंस्पेक्टर से सीधे बात की। इंस्पेक्टर ने कहा कि आप लोग थाने पर मेरा इंतज़ार करें, मैं आ रहा हूँ।
थोड़ी देर में इंस्पेक्टर साहब भी आ गए। सभी लोगों ने इंस्पेक्टर पर दबाव बनाया कि कृपा करके आप ये एफआईआर लिख लें। इंस्पेक्टर ने भी उनको टाल दिया। उन्होंने कहा कि देखिए, हम गुमशुदगी लिख लेते हैं, अभी पूरे जनपद में हम वायरलेस करा देंगे, हो सकता है इसका कहीं एक्सीडेंट हुआ हो, हो सकता है इसको कहीं शराब वराब पीता था, कहीं किसी हॉस्पिटल में एडमिट हो या कहीं पड़ा हुआ हो। अगर इस तरह की कोई सूचना आती है पहले उसको देख लेंगे, फिर हम एफआईआर करेंगे। बहरहाल बड़ी ना नुकर के बाद उन्होंने उसकी गुमशुदगी दर्ज कर ली। फिर उसके बाद गुमशुदगी की एसओपी फॉलो करनी होती है। उसका फ़ोटोग्राफ व्हाट्सएप पर जो ज़िले में उपलब्ध पुलिस बल है उनमें चौकी इंचार्जों को, एसओस को मैं बहुत बार बता चुका हूँ, उसको भिजवाना और इसको उसका वायरलेस करना, सभी जगह से ये पता करना कि अस्पताल दिखवा लें, कहीं ये अस्पताल में एडमिट न हो, किसी दूसरे थाने में, किसी दूसरे थाने में आ, किसी दूसरे आरोप में कहीं बंद तो नहीं हो गया है, लावारिस लाशों के बारे में सूचना और जो उसकी एसओपी है वो पूरी सारी आ, पूरी की गई। बहुत ज़्यादा लाभप्रद सूचना प्राप्त नहीं हुई। सभी रिश्तेदारों और दोस्तों को एक बार फिर टटोला गया, खंगाला गया, किसी के पास कोई सूचना नहीं थी। अगले दिन यानी 21 जून 2020 को गुमशुदा के पिता आशुतोष जौहरी के मोहल्ले में ही, जो हुसैनपुरा मोहल्ला है, उसी के रहने वाले अशोक चौहान जो लेखपाल हैं और उनके साथ ही पंकज जो तहसील में काम करते हैं, पुवायां तहसील में, वो घर से पुवायां तहसील के लिए जा रहे थे। उन्होंने ऊंचा गांव के पास नहर के किनारे मोटरसाइकिल खड़ी देख ली। ये मोटरसाइकिल गुमशुदा हिमांशु जौहरी की थी। चूँकि वो लोग मोहल्ले के थे, वो जानते थे कि ये हिमांशु की ही मोटरसाइकिल है। उन्होंने फ़ौरन जो थाना लगता है सिंधौली, उसके थानाध्यक्ष को बताया, 112 नंबर पर बताया और हिमांशु के पिता आशुतोष जौहरी को बताया कि हिमांशु की मोटरसाइकिल यहाँ पर पुवायां तहसील के रास्ते में ऊंचा गांव के पास नहर के किनारे खड़ी है। <clears throat> स्थानीय पुलिस यानी सिंधौली की पुलिस और ये कोतवाली की पुलिस वहाँ पहुँच गई। वहाँ गुमशुदा की मोटरसाइकिल अपाचे यूपी सत्ताईस ए जी थ्री ज़ीरो सिक्स फाइव नहर के किनारे पगडंडी पर खड़ी मिली। <clears throat> आसपास बहुत तलाश कराया गया। पुवायां से अग्निशमन अधिकारी को बताया गया, वो अपने साथ फायर टेंडर भी ले आए। कुछ जेसीबी भी लाई गई कि आसपास नहर में एक बार ट्राई किया जाए, हो सकता है वो कहीं तलहटी में मिल जाए, क्योंकि 24 घंटे से पहले लाश ऊपर आती नहीं है। <clears throat> इसी बीच <clears throat> इंस्पेक्टर सिंधौली ने इरिगेशन के अधिकारियों से बात की। उन्होंने कहा कि अगर नहर का फ्लो आप आधा कर दें या उससे भी कम कर दें तीन चार घंटे के लिए, तो एक तो तीन चार घंटे में वो स्लो हो पाएगा और कल सुबह तक जब वो स्लो हो जाएगा तो हम एक बार जेसीबी से और अग्निशमन के अधिकारियों से पानी कम होने पर थोड़ा दिखवा लें, हो सकता है बॉडी यहाँ पर मिल जाए, क्योंकि पानी का बहाव इतना तेज़ था और इतनी गहरी नहर है शारदा कि ऐसे में वहाँ ढूंढ पाना, तैराक को भीतर डालना या जो गोताखोर लोकल नोन गोताखोर हैं उनसे उसका ढूंढवाना बड़ा मुश्किल था। खैर, तीनों मोबाइल के सीडीआर प्राप्त की गई। बात किए गए जो सारे नंबर हैं जिनसे जिनसे बात हुई उनके नाम पते कैफ से निकाले गए। मृतका की पत्नी, कुछ नंबर जब निकले तो मृतका की पत्नी के पास, ये हुआ मृतक हो सकता है वो जानता हो, मृतका की पत्नी के पास क्राइम ब्रांच वाले महिला पुलिसकर्मियों के साथ गए। उन्होंने कहा कि भाई ये कुछ नंबर हैं जो आपके पति के मोबाइल पर हैं, आप कृपा करके ये देख के बता दीजिए कि इसमें कोई नंबर आपका जानने वाला तो नहीं है। उनका मकसद ये था कि कोई आपके मायके के लोग हों, कोई आपके जानने वाले हों वाले हों जिनसे उनका संपर्क रहा हो, उनका अगर हो तो मैं उसको उस नाम से बुलाऊं, क्योंकि ज़्यादातर नंबर दूसरे नाम पते के होते हैं। <clears throat> लेकिन जैसे ही पूरी टीम उससे मोबाइल नंबरों की जानकारी करने पहुंची, वो दहाड़ें मार कर रोने लगी, बेहोश होकर गिर गई। उसको वहीं छोड़ दिया गया और फिर उसके बाद सर्विलांस वालों को बताया गया कि भाई अब अपने तरीके से काम करें। बीटीएस निकाली गई, कोशिश की गई कि इसमें पिछले कई दिनों में अगर कोई आया गया हो या उसके आने जाने के रास्ते का पता लग जाए, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ, किसी तरह का किसी तरह की बात नहीं हुई। डॉग स्क्वाड को भी ले जाया गया, मोटरसाइकिल जहाँ खड़ी थी वहाँ से उसको स्मेल को चेज़ करने की, ट्रेस करने की कोशिश कराई गई, लेकिन बस वो नहर के किनारे तक जाता था, वहाँ से लौट आता था, इससे भी कुछ पता नहीं लगा। फिर वही पुराना तरीका कि सीडीआर, तीनों की सीडीआर में जो बी पार्टी के लोग हैं उनको एक एक करके बुलाया जाए, उनसे पूछा जाए। लंबा प्रोसेस होता है, बड़ा टीडीएस प्रोसेस होता है, ये सारे ऑप्शंस ख़त्म हो जाते हैं, उसके बाद क्राइम ब्रांच के लोग करते हैं। <clears throat> खैर, गुमशुदगी के बारहवें दिन तीन जुलाई को शारदा नहर में कोरा कुइयाँ कोरो कुइयाँ गांव के पास गुमशुदा की लाश पानी में तैरती हुई किनारे लग गई थी।
गाँव वालों ने देखा, देखा, संबंधित थाना सिंधौली को बताया। वहाँ से सूचना हुई कोतवाली पुलिस को और परिजनों को सूचना दी गई। सभी लोग एक घंटे में वहाँ पहुँच गए और उन्होंने उस तैरती हुई लाश की पहचान हिमांशु जौहरी के रूप में कर ली। वही कपड़े, हालांकि 10-12 दिन में पानी में लाश की क्या हालत हो गई है, हो गई होगी, आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। बहुत फूल जाती है, बहुत ज़्यादा स्वेल कर जाती है। चेहरा और आयु और वेट, इन सब का पता लगाना मुश्किल होता है जब तक कि पहचान का कोई बहुत गहरा चिन्ह शरीर पर न हो जो परिवार वाले पहचान लेते हों। खैर, जब वो लाश की शिनाख्त हो गई कि हिमांशु चौधरी के जौहरी की लाश है, तो इंस्पेक्टर तुरंत हरकत में आ गया। उसने फ़ौरन जो गुमशुदगी लिखी गई थी उसको एफआईआर में तरमीम किया और उसे क्राइम नंबर तीन सौ अड़तीस बटे बीस धारा तीन सौ दो एक सौ बीस बी यानी हत्या और हत्या की साजिश, इन दोनों में उसको तरमीम कर दिया और फिर उसका, उसकी विवेचना अपने हाथ में ले ली। वहाँ पर बॉडी को बाहर निकालकर पंचायतनामा करके पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट भी रात तक जैसे आ जाती है, आ गई और उसमें cause of death due to asphyxia due to drowning ये आ गया, यानी डूबने से मृत्यु का होना पाया गया। मृतका से उसका नंबर भी उस दिन जब ये लोग गए थे पूछने तो उसने अपना नंबर भी नहीं बताया। फिर वही दहाड़ें मार के गिर पड़ना, रोना, बेहोश हो जाना, इस तरह की बातें हो रही थी। खैर, उसके परिवार वालों के यानी उसके मायके वालों की बी पार्टी, इसकी बी पार्टी को इसको ट्रैक करके कॉमन नंबर निकाल के उसका एक नंबर निकाला गया। उस नंबर की आईएमआई रन कराई गई तो ये पता लगा कि एक अलग से सिम वो इस्तेमाल करती है जिसमें सिर्फ एक नंबर से बातचीत हो रही थी। ये देख के सभी लोग चौंके। उस नंबर को फ़ौरन कैफ उसका निकाला गया और देखा गया किसका नंबर है, तो वो मृतक हिमांशु का दोस्त अनुज श्रीवास्तव था। अनुज श्रीवास्तव सन ऑफ राजेंद्र मोहन श्रीवास्तव, वो उसी मोहल्ले में, उसी थाना क्षेत्र में निर्मा वाली गली कोतवाली का रहने वाला था। खैर, उसे पुलिस थाने पर पूछताछ के लिए ले आई। पूछताछ इसके पहले शुरू होती, पूरा परिवार मृतक का थाने पर आ गया। उन लोगों ने कहा कि साहब ये बेचारा तो पहले दिन से ही उसको ढूंढने की कोशिश कर रहा है, हम लोगों के साथ 24 घंटे रहता है, घर पर ही रहता है और यही पूरा पूरा दिन परिजनों को ढाढ़स बनाता है। थाने पर यही लेकर गया था और एफआईआर कराने भी यही गया था। परिजन जहाँ जहाँ इसके रहते हैं, जहाँ जहाँ इसको जानकारी है, खुद गया था और वहाँ पर उन लोगों से सारी बात की थी। पुलिस ने कहा कि हम सिर्फ पूछताछ करने के लिए और हम सभी से पूछताछ करेंगे जिससे इससे बातचीत हुई है मृतक की या उसके घर वालों की, हम उससे प्रत्येक से बात करेंगे। अगर इसकी कोई गलती नहीं है और ये निर्दोष हुआ तो इसे छोड़ देंगे। <clears throat> पूछताछ में अनुज श्रीवास्तव पहले तो बिल्कुल अनभिज्ञ बना रहा, जैसे उसे कोई जानकारी ही ना हो। और यही बताता रहा कि साहब हम तुरंत पहुँच गए और हम ही लेके गए थाने पर, हम ही उसको उसकी बुआ के यहाँ ले गए, हम ही उसको मौसी के यहाँ ले गए, इस तरह की बातें वो बताता रहा। लेकिन तब तक क्राइम ब्रांच वालों ने सीडीआर निकाल ली थी, जो मृतका के ऐसे मोबाइल नंबर से जिस पे सिर्फ बात होती थी अनुज श्रीवास्तव से। थोड़ी देर बाद उसको एक एक करके कॉल बताई जाने लगी। घटना के ठीक पहले की भी सारी कॉल उसको बताई गई। उसकी समझ में आ गया कि पुलिस को कुछ मिल ज़रूर गया है। उसने फिर अपनी बात सीधे रास्ते पर करनी शुरू कर दी। <clears throat> उसने बताया कि हिमांशु अपने माँ बाप का इकलौता पुत्र था और उसकी शादी नेहा उर्फ प्रिया, जो गांव सुल्तानपुर जनपद पीलीभीत की रहने वाली है, उससे हुई थी। शादी के बाद हिमांशु ने दोस्तों की एक पार्टी रखी थी। सभी दोस्त उसमें बुलाए गए थे और उसमें सबका परिचय उसने अपनी पत्नी से कराया था। उसी समय थोड़ी बहुत बातचीत अनुज की नेहा से हुई थी, लेकिन उसकी नज़र उस पर पड़ गई थी। <clears throat> उसके बाद से अनुज किसी न किसी बहाने हिमांशु के घर आने लगा, कभी कोई बहाना लेके, कभी कोई बहाना लेके, और धीरे धीरे उससे बहुत नज़दीक हो गया नेहा और प्रिया से। उसका कारण ये था कि नेहा और अनुज ये आधुनिकता के तरफदार थे, जबकि हिमांशु बहुत ही कंजर्वेटिव विचारधारा का लड़का था। <clears throat> धीरे धीरे इन दोनों के संबंध भी हो गए। एक दिन नेहा ने अनुज से कहा कि हिमांशु बहुत ही दकियानूसी विचार का है, जीन्स नहीं पहनने देता, हम अपने मनपसंद के कपड़े यहाँ नहीं पहन सकते, मुझे फिल्मों को फिल्में देखने का बहुत शौक़ है, वो बिल्कुल फिल्में नहीं देखता है और हमारे उसके विचार बिल्कुल मिलते नहीं हैं, हमें बहुत दिक्कत होती है, बल्कि हमारे और तुम्हारे विचार बिल्कुल एक जैसे हैं। इस पर अनुज श्रीवास्तव ने कहा कि लेकिन अब क्या हो सकता है, तुम्हारी तो शादी हो चुकी है। नेहा ने फ़ौरन कहा कि तुम थोड़ी अगर हिम्मत करो तो अब भी कुछ हो सकता है। अनुज श्रीवास्तव को समझा नहीं, उसने कहा मैं समझ नहीं पाया। उसने फिर पूरा प्लान बताया कि कुछ ऐसा किया जाए कि ये रास्ते से हट जाए, फिर हम दोनों लोग आराम से रह सकते हैं, पर ये बात किसी को पता न लगे, प्लान इतना फूल प्रूफ बनाया जाना चाहिए। अनुज ने दो तीन बार आके उससे बात करके प्लान समझाया। उन्होंने कहा जो यहाँ से पुआया वाले रास्ते पे जहाँ हम शारदा नहर को क्रॉस करते हैं, शारदा नहर बहुत बड़ी नहर है। उसके बारे में चूँकि वो पीलीभीत की रहने वाली है, उसको भी पता था कि बहुत बड़ी नहर है। जब वो फुल कैपेसिटी में चलती है तो उसकी धार बहुत तेज़ होती है और उसमें जो एक बार गिर जाता है, चाहे आदमी हो जानवर हो या कोई सामान हो। कभी कभी छोटी टैक्सी गाड़ियाँ गिरी हैं और कई किलोमीटर बाद वो जाकर मिली हैं, वो भी तब जब पानी कम हो गया है। तो उसमें तो तरह तरह के वहाँ और किस्से कि फ़लाने कूद गए थे सुसाइड करने, आज तक लाश नहीं मिली, फ़लाना ये हो गया था, आज तक लाश नहीं मिली। तो उसने कहा जब ये फुल कैपेसिटी पे चलेगी तो किसी बहाने से वहाँ ले जाकर उसको हम उसी नहर में डाल देंगे और उसकी बॉडी मिलने का कोई प्रश्न नहीं उठता। फलां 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 की बॉडी आज तक नहीं मिली है। <clears throat> और जब ये जब थोड़ा टाइम हो जाएगा, बॉडी नहीं मिलेगी, तो फिर तुम महीने दो महीने बाद ये बताना कि उस दिन मुझसे झगड़ा करके गया था और ये कहा था कि अब मैं कभी वापस नहीं आऊँगा और मुझे शंका है कि उसने सुसाइड कर लिया होगा। तो लोग पूछेंगे कि आपने उस दिन क्यों नहीं बताया कि आपसे झगड़ा होके और झगड़े में गुस्से में वो गाड़ी लेके गया था। तो ये कह देना कि मैंने इसलिए नहीं बताया क्योंकि तब सारे लोग मुझे ही दोष देते और आ, फिर मेरा जीना मुश्किल कर देते। हो सकता है घर वाले भी मुझे दोष देते और घर से बाहर निकाल देते। मैं इस डर से मैंने ये बात नहीं बताई थी। बात बिल्कुल पक्की हो गई। उसके बाद पंद्रह दिन तक अनुज रोज़ शारदा नहर के चक्कर लगाता था कि कब उसका पानी फुल कैपेसिटी में आएगा। आसपास के लोगों से भी पूछता था। वहाँ पर जो उसके पुल के पास दो तीन खोमचे हैं, उनको आइडिया रहता है कि पानी किसानों को कब ज़रूरत पड़ती है और किस समय पर, क्योंकि उसका समय निश्चित होता है जब उसको फुल कैपेसिटी पे चलना है, कब उसको हाफ कैपेसिटी पे चलना है और कब उसको बंद किया जाना है। <clears throat> 18 जुलाई को जाकर उसने देखा तो बिल्कुल उसका मन गदगद हो गया। पानी फुल कैपेसिटी में था, पूरा एकदम ऊपर किनारे की तरफ एकदम लबालब भर रहा था। बहुत तेज़ आवाज़ थी उसकी पानी के चलने की। उसने अगले दिन यानी 19 जुलाई को साढ़े पाँच बजे एक ऑटो किया शहर में। थोड़ी देर तक घूमा। घूमने के बाद फिर एक जगह उतर के उसने ऑटो वाले को पूरा पैसा दिया और उससे उसका मोबाइल मांगा कि एक मिनट मेरे पास मोबाइल छूट गया है, हमें ज़रा से एक फ़ोन करना है। ऑटो वाले ने भी कहा भाई किराया पूरा दे ही दिया है, हो आए हैं, एक रुपए की या पचास पैसे की कॉल होगी, कोई दिक्कत नहीं। उसने फ़ौरन फ़ोन मिलाया हिमांशु को और कहा तुरंत आ जाओ, अभी हम लोगों को एक जगह पार्टी में चलना है, दावत में। कोई जगह का नाम भी बताया और ये कहा कि मैं फ़लाँ फ़लाँ जगह वेट करता हूँ, आ जाओ, आज खूब छक के दारू पियेंगे और पार्टी में खाना खाएंगे, बता के आना घर पे। <clears throat> खैर हिमांशु ने चलते समय कुछ नहीं बताया, सिर्फ ये बताया था कि मैं अभी थोड़ी देर में आता हूँ। हिमांशु ने फिर आगे बताया कि सॉरी इसने अनुज श्रीवास्तव ने फिर आगे बताया कि थोड़ी देर में अपनी मोटरसाइकिल लेकर हिमांशु आ गया, जहां हम लोगों ने समय दिया था वहीं पर आ गया वो। और मैंने अपना मोबाइल घर पर ही छोड़ दिया था। वहाँ से हम दोनों ऊंचे गांव के पास शारदा नहर के किनारे बैठ गए। बहुत तेज़ आवाज़ आती है पानी की, अच्छा लगता है और ठंडक भी थोड़ी सी रहती है। तो वहाँ पर हम लोगों ने बैठ के पहले तो शहर में ही जब वो आया तो उसी के साथ शराब की दुकान पे जाके अच्छी शराब खरीदी और उसके साथ जो खाने पीने की का सामान होते हैं वो सब ख़रीदा, सब मोटरसाइकिल में लाद लिया और उसके बाद फिर ये लोग वहाँ ऊंच गांव के पास शारदा नहर के किनारे पहुँच गए। वहाँ खूब छक के शराब पी। अनुज वेट कर रहा था कि हिमांशु कब ज़्यादा नशे में हो जाए। जब वो ज़्यादा नशे में हो गया तो उसने कहा कि तुम देखो पानी के बैकग्राउंड में एकदम ऐसे बैठो कि पीछे नहर का पूरा पानी आ जाए, बहुत अच्छी फ़ोटोग्राफ आएगी। मैं तो फ़ोन लाया नहीं हूँ, तुम अपना फ़ोन दो, हम उससे फ़ोटोग्राफ खींचेंगे। हिमांशु तुरंत राजी हो गया और फिर वहाँ किनारे पे बिठा के ये फ़ोटो खींचने लगा। उसके बाद इसका ये कहना है कि जैसे फ़ोटोग्राफ़र कहते हैं कि गर्दन टेढ़ी करो, गर्दन सीधी सीधी करो, टेढ़ी है तुम्हारी, और फिर भी वो कहते हैं नहीं नहीं अभी भी आपकी टेढ़ी है, आप थोड़ा बाएं करिए, थोड़ा दाएं करिए। फिर फोटोग्राफ पास फोटोग्राफर पास में चला आता है और ठुड्डी पे हाथ लगा के ऐसे या ऐसे करता है। बोले मुझे उतना वही बात याद आ गई, मैं उसके पास नज़दीक पहुंचा कि मैं इतनी देर से कह रहा हूँ तुमको ऐसे रखना चाहिए, और जैसे ही मैंने उसकी ठुड्डी पर और गले पर ऐसे करने के लिए हाथ लगाया, उसे धक्का दे दिया, वो शारदा नहर के उस बहते हुए पानी में चला गया। <clears throat> उसकी मोटरसाइकिल वहीं पर जहाँ खड़ी हुई थी वहीं छोड़कर अनुज श्रीवास्तव वापस घर आ गया। अगले दिन दोपहर के बाद हिमांशु के फादर आशुतोष ने फ़ोन किया कि अनुज तुम्हारे साथ तो नहीं है? बोले हमारे साथ तो हिमांशु नहीं है। बोले बेटा आ जाओ, वो पता नहीं कल शाम को साढ़े पाँच बजे कहीं निकला है और आज तक लौटा नहीं। मैं फ़ौरन उनके घर पहुंच गया। उन्होंने पूरी बात बताई। फिर मैंने पूछा उससे कि कोई बात भाभी से तो नहीं हुई। इसी बहाने में नेहा के पास गया। नेहा को इशारा किया कि काम हो गया है। <clears throat> फिर वहाँ से लेके मैं इन लोगों को थाने पर गया उसकी गुमशुदगी लिखवाने के लिए। ये जितनी बार थाने पे गए आशुतोष जौहरी हिमांशु के फादर, उतनी बार मैं उनके साथ गया। जब एफआईआर नहीं हुई तो मैंने ही मोहल्ले के दो चार मुअज्जिज़ लोगों से बात भी की, जो वहाँ पे पार्षद हैं उनसे बात की और किसी एक दो का नाम बताया उनसे बात की और उनको लेके शाम के बाद फिर थाने पर गया। उन्हीं लोगों ने इंस्पेक्टर पर प्रेशर डाला और फिर इसकी गुमशुदगी लिखी गई। उसके बाद घर वाले जहाँ जहाँ कहते थे मैं उन्हीं के साथ चला जाता था, इनके यहाँ जाना उनके यहाँ। कुछ जगह मैं अपने से कि फ़लाने के यहाँ देखा, उनका नहीं यहाँ नहीं देखा, बोले वहाँ भी चले जाते हैं। कुछ दोस्तों के नाम मैंने बताए, उनको भी उनके सामने फ़ोन किया, फिर उनके घर जाके बात की। तो वो पूरा टाइम वहीं बना रहता था और <clears throat> इसी बीच में वो बीच बीच में नेहा से मिलता भी रहता था, कोशिश करता था ये जानने की कि भीतर क्या चल रहा है, इन लोगों को कोई शक तो नहीं है, कोई शुबा तो नहीं है, कोई बात तो ऐसी नहीं है जो नेहा या उसके अगेंस्ट जा रही हो। इतनी बात सुन के सभी लोग सन्न रह गए कि इतना फूल प्रूफ प्लान इसने बनाया था। ये तो भला हो इंस्पेक्टर सिधौली का, जिन्होंने उस समय इरिगेशन के अधिकारियों से फ़ोन करके रिक्वेस्ट की और उन्होंने रिक्वेस्ट मान ली कि पानी तो बंद नहीं किया जा सकता था, सिंचाई का सीज़न था, कि पानी थोड़ा कम करा दें, हाफ करा दें या हाफ से भी कम करा दें, ताकि हम जेसीबी से और अग्निशमन वाले जो ले आए हैं सब अपना सामान, उससे लाश को ढूंढने की कोशिश करें। <clears throat> उस समय सिंचाई विभाग के लोग मान गए थे और तीन घंटे के लिए पानी थोड़ा सा, तीन घंटे के लिए उसने कहा था, उन्होंने थोड़ा सा कम कर दिया था। जैसे ही पानी आ, कम होता है नहर का, यानी बहुत वेग से पानी बहुत स्पीड से जा रहा हो, अचानक उसको आधा कर दिया जाए तो थोड़ा सा बैक फ्लो करता है वो, जो बहुत आगे तक ऊंचा निकल गया वो थोड़ा सा बैक फ्लो करता है, और जो भी चीज़ें उससे बह रही हैं वो अचानक ठहर जाती हैं, पीछे की तरफ जाती हैं, और अगर हाफ फ्लो में भी वो उनको धक्का देती हैं तो वो किनारे लग जाती हैं। जो वहाँ आसपास के रहने वाले लोग हैं, बीसों पच्चीसों साल से नहर के आसपास रहते हैं, उनको पता है कि जब नहर बंद होने का, यानी उसके पानी के बंद होने का समय होता है, उसी समय उसके भीतर जो चीज़ें होती हैं, पशु हो या आदमी हो, जो भी, वो किनारे लग जाता है। और इंस्पेक्टर सिधौली के उस आ, उस प्रयास की वजह से ये आ, उसकी बॉडी किनारे लग गई। और अगर इंस्पेक्टर सिधौली ने इतना छोटा सा प्रयास था, उसे अंदाज़ भी नहीं रहा होगा, उसका तो सिर्फ ये मतलब था कि थोड़ा कम हो जाए, जेसीबी को रास्ता मिल जाए, एक जगह स्टेशन करके नीचे खुदाई करके या टटोल के उसको देख लें, या जो गोताखोर हैं, ट्रेडिशनल गोताखोर गांव के, उनको कम पानी पे उन्हें भेजा जा सकता है ताकि वो भी नीचे देख लें। अगर ऐसा पानी के कम करने की ये बात न की गई होती तो इस साजिश का खुलासा कभी नहीं हो पाता। जैसे तमाम डेड बॉडीज़। अच्छा, दूसरा इसमें पुलिस भी तेज़ी करती है। जिस थाना क्षेत्र में अगर किसी ने सूचना दी कि भाई ये यहाँ पर बॉडी दिखाई दे रही है, किनारे पे लगी है, तो रात में कभी दो सिपाही जाके लंबे डंडे से उसको फिर धारा के बीच में लगा देते हैं ताकि उसका थाना क्षेत्र क्रॉस करके दूसरे के यहाँ ये बॉडी चली जाए। क्योंकि फिर वही होगा, अगर बॉडी निकालने के बाद पोस्टमार्टम में वो हत्या आएगी, गन शॉट होगी या स्ट्रेंगुलेशन होगा या और दूसरा कारण होगा, तो वो अपने थाने में उसे तीन सौ दो यानी मर्डर का मुकदमा लिखना होगा। तो चुपचाप उसको आगे कर देते हैं। ऐसे ही आगे करते करते पुलिस वाले, जो पुलिस वाले हैं सुन रहे होंगे, वो जानते हैं कि ऐसे आगे करते करते जाने कहाँ जाके लाश विलुप्त हो जाती है, उसका कभी पता नहीं लगता है। आज <clears throat> ये पूरी बात सुन के इतना परफेक्ट, इतना Foolproof Plan इन लोगों ने बनाया। <clears throat> अगर बॉडी न मिलती तो ये जैसा उन्होंने सोचा था कि मोटरसाइकिल खड़ी हुई है, वो कह देती कि हमसे गुस्सा होकर लड़ाई करके गए थे, वो कहा था कभी नहीं आएंगे, और फिर उसके बयान के आधार पर ये मान लिया जाता कि इसने सुसाइड किया है, बॉडी आज तक नहीं मिली तेज़ पानी होने के कारण, और मामले में फाइनल रिपोर्ट लग जाती। दोनों को, अनुज श्रीवास्तव और नेहा और प्रिया, इन दोनों को अरेस्ट कर लिया गया, दोनों को जेल भेज दिया गया। कॉल रिकॉर्ड और तमाम साक्ष्यों के आधार पर अब उनका ट्रायल शुरू होगा। अभी ट्रायल शुरू नहीं हुआ था, अभी वो दोनों जेल में हैं। <clears throat> अब फिर वही प्रश्न कि किसकी गलती थी? हिमांशु की गलती थी कि उसने नेहा की ज़रूरतों को नहीं समझा और उसके अनुसार उसका ध्यान नहीं रखा। नेहा की गलती थी कि ससुराल के परिवेश में अपने आप को ढालने के बजाय अपने जीवन शैली को बदलने को तैयार नहीं थी। तीसरा, अनुज की गलती, जिसने हिमांशु और नेहा की विपरीत विचारधारा का फ़ायदा उठाया। लेकिन ये मैं भी जानता हूँ, एब्सोल्यूट गलती इन तीनों में से किसी की नहीं थी। सबके हिस्से में थोड़ी थोड़ी गलती ज़रूर आएगी। मैं चाहता हूँ कि आप भी अपना विचार इस पर रखें, ताकि आपके विचार से हो सकता है भविष्य में किसी को ज्ञान मिले, गलत रास्ते पर चलने वाले को सही रास्ता सूझ जाए। आज के लिए बस इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।